जय हिंद फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो SSC की ओर से फेस नाइन की भर्ती आ रही है, इसकी जॉब की डिटेल्स के बारे में। इस वीडियो में हम इस भर्ती से जुड़ी सभी इंपॉर्टेंट डिटेल्स के बारे में बात करेंगे कि आपको इसमें कितनी पोस्ट्स देखने के लिए मिलेगी, कितनी आपको वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी, सैलरी आपको कितनी दी जाएगी, इन सब चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस भर्ती का कैटेगरी वाइज डिटेल्स में एनालिसिस कर लेते हैं। तो जो जनरल के लिए आपको टोटल वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी वो मिलेगी 1366 पोस्टर्स। इसके बाद ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 788 पोस्टर्स, एससी के लिए 477 पोस्टर्स, एसटी कैटेगरी के हम बात करें तो 249 पोस्टर्स, ईएसएम की आपको 133 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी, ओएच की 27 पोस्टर्स, एचएच की आपको 20 पोस्टर्स देखने के लिए मिलेगी, बीएच की 17 पोस्टर्स, ईडब्ल्यूएस की 6 पोस्टर्स एंड अदर जो पोस्टर्स देखने के लिए मिलेगी वो मिलेगी आपको 381 पोस्टर्स। और जो टोटल वैकेंसी SSC की ओर से निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है 3261 पोस्टर्स। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो अगर आपने 10th पास की हुई है तो आप technical operator, assistant photographer, laboratory attendant, filter pump driver, library clerk, canteen attendant and photo artist में इसमें अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके पास दसवीं पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट है। इसके बाद अगर हम बात करें अगर आपके पास 12th पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट है तो आप laboratory assistant, stockman, junior engineer, data operator, grade A, foreman and processing assistant में इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री है तो आप कुछ अदर पोस्टर्स जैसा कि accountant, printing assistant, technician, library and information assistant, junior scientific assistant, textile designer, research assistant, assistant welfare administrator, economic investigator and senior translator, in posts के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपने जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का फायदा आपको ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू नोटिफिकेशन आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिल जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में। तो जो मिनिमम एज मांगी गई है अप्लाई करने के लिए वो मांगी गई है 18 ईयर्स और जो मैक्सिमम एज मांगी गई है अप्लाई करने के लिए वो मांगी गई है 30 ईयर्स, यानी कि आपकी जो एज है वो 18 से तीस साल तीस साल के बीच बीच में होनी चाहिए। लेकिन कुछ कैंडिडेट्स के लिए जहां रिलैक्सेशन भी दी गई है, जैसा कि ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 3 ईयर्स की relaxation and SC ST candidates के लिए 5 ईयर्स की रिलैक्सेशन आपको एज लिमिट में देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो इसका जो अप्लाई मोड होगा वो ऑनलाइन ऑफलाइन आप दोनों तरीके से इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। और जो स्टार्टिंग डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो है twenty four of September twenty twenty one और जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो है 25 अक्टूबर 2021 और जो एग्जाम डेट होगा वो जनवरी फरवरी में आपका 2022 में आपका जो आपका एग्जाम है वो हो जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन क्राइटेरिया के बारे में। तो इस जॉब में जो आपका सिलेक्शन होगा वो सबसे पहले तो आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, जिसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। इसके बाद आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी और उसके बाद आपकी सिलेक्शन की जाएगी। तो इस तरह से इस जॉब में कुछ सिलेक्शन किया जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में। तो अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो जो मंथली सैलरी आपको दी जाएगी इस जॉब में वो दी जाएगी अठारह हज़ार से लेकर बावन हज़ार तीन सौ तक आपको मंथली सैलरी इस जॉब में देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस के बारे में। तो अगर आप जनरल या ओबीसी कैंडिडेट्स हैं तो आपकी जो एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी वो लगेगी हंड्रेड रुपीज़। लेकिन अगर आप एस सी एस टी या ई वी डब्ल्यू एस या फीमेल कैंडिडेट्स हैं तो आपको यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी होगी। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं इस जॉब में तो आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए। तो सबसे पहले तो आपके पास date of birth proof certificate होना चाहिए। इसके बाद एजुकेशन सर्टिफिकेट में दसवीं बारहवीं या ग्रेजुएशन डिग्री आपके पास होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस है आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। आपके पास अपना कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर आप एस सी एस टी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं। चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होने चाहिए आपके पास लाइट कलर बैकग्राउंड में एंड साथ ही में आपके पास अपने सिग्नेचर भी होने चाहिए। तो अगर आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं इस जॉब में। और अगर आप इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां से जाके इस वेबसाइट पे आ सकते हैं और यहाँ पे क्लिक कर कर आप इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी पा सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। इस भर्ती का आप सिलेबस एग्जाम पैटर्न देखने के लिए आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। और अगर आप SSC की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना चाहते हैं तो आप हमारी यहाँ पे क्लिक करके ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं। लास्ट में दोस्तों हम इस भर्ती का कंप्लीट एनालिसिस कर लेते हैं। तो ये जो भर्ती आ रही है ये SSC की ओर से भर्ती आ रही है। SSC में फेस नाइन की पोस्ट्स आपको इस जॉब में देखने के लिए मिलेगी। 3261 पोस्ट्स देखने के लिए मिलेगी। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से आपके एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे। ये गवर्नमेंट जॉब है जो SSC की ओर से आ रही है भर्ती। इसके बाद अगर हम बात करें जॉब लोकेशन की तो ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो मांगी गई है दसवीं बारहवीं या ग्रेजुएशन। इनमें से अगर आपके पास कोई भी डिग्री है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम एज रखी गई है 18 ईयर्स और मैक्सिमम एज रखी गई है 30 ईयर्स। SC ST candidates के लिए जहां रिलैक्सेशन भी दी गई है इस तरीके से। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो सिलेक्शन मोड होगा वो आपका मल्टीपल चॉइस एग्जाम होगा, उसके बेसिस पे आपकी सिलेक्शन की जाएगी। एप्लीकेशन फॉर्म की फीस अगर आप जनरल ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपकी लगेगी हंड्रेड रुपीज़। लेकिन अगर आप एस सी एस टी या E W S female candidates हैं तो आपकी यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगेगी।
आप इस नोटिफिकेशन को देखने के लिए SSC की ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जा सकते हैं। और जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो है 25 अक्टूबर 2021। और फ्रेंड्स, जो असम राइफल की ओर से नई भर्ती आ रही है, अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी हुई तो आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं। इसमें जो आपको मंथली सैलरी मिलेगी वो मिलेगी 17,000 और जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो मांगी गई है 10वीं पास। आपके पास कम से कम 10वीं पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। जे ऑल इंडिया के लिए सीधी भर्ती आ रही है, मेल एंड फीमेल दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।